इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Levipil 250 Tablet एंटीकॉन्वेलेंट्स यानी कि या एंटी मिर्गी नामक दवाओं के समूह से संबंध रखता है। यह मस्तिष्क में विद्युत संकेतों को धीमा करके काम करता है जो दौरे का कारण बनता है, यानी कि फिट बैठता है। इस दवा का उपयोग विभिन्न प्रकार के दौरे मायोक्लोनिक, आंशिक शुरुआत और प्राथमिक सामान्यीकृत टॉनिक क्लोनिक यानी कि या ग्रैंड माल को नियंत्रित करने के लिए किया जा सकता है। यह भ्रम, बेकाबू मरोड़ते आंदोलनों, जागरूकता की हानि और भय या चिंता जैसे लक्षणों को कम करने में भी मदद कर सकता है। दवा आपको कुछ ऐसी गतिविधियों को करने की अनुमति दे सकती है जिन्हें करने के लिए आपको अन्यथा मना किया जाता है या डर लगता है, यानी कि जैसे तैराकी और ड्राइविंग। इस दवा को काम करने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं क्योंकि खुराक को धीरे धीरे बढ़ाना पड़ता है और इस दौरान आपको दौरे पड़ सकते हैं। आपको इसे लेना जारी रखना चाहिए, भले ही आप अच्छा महसूस कर रहे हों और आपको कोई दौरा न पड़ रहा हो। गुम खुराक से दौरे पड़ सकते हैं। जब तक आपका डॉक्टर आपको सलाह न दे तब तक इस दवा का उपयोग बंद न करें। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Levipil 250 Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Levipil 250 Tablet एक मिर्गी रोधी दवा है। यह तंत्रिका कोशिकाओं की सतहों पर विशिष्ट साइटों यानी कि एस वी दो ए से जुड़कर काम करता है। यह मस्तिष्क में तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य गतिविधि को दबा देता है और विद्युत संकेतों के प्रसार को रोकता है जो दौरे का कारण बनते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।